विधवा महिलाएँ हैं, उनको पेंशन आदि हो जाती है, उसके ऊपर विसंगतियाँ। तीसरा है एमएसपी, मिनिमम मिलिट्री सर्विस पे जो जोखिम भत्ता होता है उसमें भेदभाव है। डिसेबिलिटी जो मिलती है, अगर कोई जवान का और ऑफिसर का दोनों वार इंजरी या कोई डिसेबिलिटी हो जाती है बॉर्डर पे, तो उनके अंदर भी बहुत ज़्यादा फ़र्क है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Janhit Awaz और मैं हूं आपके साथ ब्यूटी गिरी। अभी हम मौजूद हैं JANTAR MANTAR पर, जो कि प्रदर्शन के लिए खासकर चर्चाओं में रहता है और यहाँ फिर एक प्रदर्शन हो रहा है। ये प्रदर्शन आम लोगों का नहीं है या ऐसे वैसे लोगों का नहीं है। ये बैठे प्रदर्शन पर जो लोग हैं वो पूर्व सैनिक हैं जो बॉर्डर पर सेवा देते हैं। आप और हम घर में सुरक्षित इसलिए हैं क्योंकि ये लोग बॉर्डर पर अपनी जान देते हैं और दिन रात सेवा दे रहे होते हैं। तो फिर ऐसी क्या दिक्कत आ गई कि ये पूर्व सैनिक जो बॉर्डर पर सेवा देने का काम करते हैं, आज ये JANTAR MANTAR पर धरना दे रहे हैं। चलिए हम इनसे बात करते हैं। वैसे भी आपको एक चीज़ और बता दूं कि ये धरना का आज 131वां दिन है, फिर भी सरकार का अभी तक इस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है। जानते हैं इस पर इनका क्या कहना है। जी सर नमस्कार, स्वागत है आपका।
जी, मैं एडवोकेट शीश राम यादव, अखिल भारतीय पूर्व सैनिक विकास परिषद हरियाणा का प्रदेश अध्यक्ष हूँ। वेटरन एयर वॉरियर एसोसिएशन गुड़गांव का डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हूँ और हम सारे संगठन फेडरेशन ऑफ वेटरन एसोसिएशन के तहत कार्य कर रहे हैं। हमारा ये धरना 20 फरवरी से शुरू हुआ था और आज एक सौ इकतीसवां दिन चल रहा है। सभी देश के सभी पूर्व सैनिकों के संगठन जिला स्तर पे या राज्य स्तर पे थे, वो सारे यहाँ एकत्रित हुए और सब ने संगठनों ने मिलके ये डिसाइड किया कि हम एक ही छत्र के नीचे करेंगे। तो 9 अप्रैल को हमारा फेडरेशन ऑफ वेटरन एसोसिएशन बना है, जिसमें काफ़ी पूरे देश से विभिन्न पूर्व सैनिक संगठन शामिल हैं और हमारी सभी जगह एक जैसी मांग होती है पूरे भारतवर्ष में। और उसकी हमारा वन रैंक वन पेंशन जो पार्ट टू आया है, इसके अंदर डिस्क्रिपेंसीज हैं।
सर आपकी मांगे क्या है, क्या धरना क्यों हो रहा है?
दूसरी जो महिलाएं हैं जिनके पति रिटायर हो गए और उनकी पति की डेथ हो जाती, तो जो विधवा महिलाएं हैं उनको पेंशन आदि हो जाती, उसके ऊपर विसंगतियाँ। तीसरा है एमएसपी, मिनिमम मिलिट्री सर्विस पे जो जोखिम भत्ता होता है उसमें भेदभाव है। डिसेबिलिटी जो मिलती है, अगर कोई जवान का और ऑफिसर का दोनों वार इंजरी या कोई डिसेबिलिटी हो जाती है बॉर्डर पे, तो उनके अंदर भी बहुत ज़्यादा फ़र्क है।
सर क्या फ़र्क है, डिटेल में समझाएंगे ताकि लोगों को पता चले।
अभी 2000, 2006 का बताता हूँ मैं। जवानों के लिए अगर डिसेबल होगा, कोई हाथ पैर में या कोई किसी वजह से गोली लगी या हाथ पैर में कोई चोट आ गई, बर्फ़ की वजह से डिसेबल हुआ, तो उसको करीब चौंतीस सौ रुपये मिलते थे और ऑफिसर को ये फिगर थी चौवन सौ या पचपन सौ रुपये 2006 में। और आज 2016 में जो बनाया है, जवानों को पंद्रह हज़ार से थोड़ा ज़्यादा है और ऑफिसर्स को पिचहत्तर हज़ार। अब अगर उसको परसेंटेज देखोगे या मल्टीप्लायर देखोगे तो आप समझ जाओगी तैंतीस सौ से पंद्रह हज़ार पहुँचा और चौवन सौ से पिचहत्तर हज़ार। तो आप अपने आप देख लीजिए कितनी मल्टीफोल्ड उनको ज़्यादा हुआ है। ऐसे ही एमएसपी है, जो जवान बॉर्डर पे जोखिम जो सामने गोली खाता है उसको बावन सौ रुपये मिलता है। जो नर्सिंग स्टाफ है मिलिट्री के, जो हॉस्पिटल में जो जवानों का इलाज करते हैं उनको दस हज़ार पाँच सौ दिया जाता है और यही जोखिम भत्ता अधिकारियों को पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये। तो जोखिम तो सभी के लिए है, बॉर्डर पे है तो गोली जवान को लगे चाहे अधिकारी को लगे या किसी को, जोखिम एक जैसा है। बर्फ़ में माइनस फोर्टी में है या प्लस फिफ्टी में, हम राजस्थान में, जोखिम एक जैसा है। जहाँ भी बॉर्डर पे जो भी जोखिम होता है, चाहे वो आतंकवादियों का अटैक हो, चाहे दूसरा हो, इन्फ्लेटर इन्फिलेटर्स हो या प्राकृतिक आपदा हो, अवलांच आए या किसी भी वजह से जोखिम है, तो ये भत्ता अलग अलग, जान तो सबकी बराबर होनी चाहिए। और एक जवान बॉर्डर पे है और हॉस्पिटल में जो पीछे नर्सिंग स्टाफ है वहाँ से काफ़ी पीछे होता है, जो ट्रीट कर रहा है ठीक है, उनका कार्य सराहनीय है, मैं बता रहा हूँ, पर उसको दस हज़ार पाँच सौ और जवान जो सीने पे गोली खा रहा बॉर्डर पे उसको आप बावन सौ रुपये दे रहे हैं। तो ये सब भेदभाव धीरे धीरे बहुत ज़्यादा गैप बन गया। इनिशियली पाँचवें छठे वेतन आयोग से पेमेंट्स में कटौती की गई और जो भी जवान हैं, अदर रैंक्स हैं, उनका काफ़ी कम कर दिया गया पेमेंट। उसी का ये नतीजा है कि धीरे धीरे पेंशन में भी बहुत ज़्यादा फ़र्क आ गया है। तो इस चीज़ों के लेके हम बैठे हैं। एक एक्स ग्रुप का भी चल रहा है। एक्स ग्रुप का जो 2016 के बाद है उनको बासठ सौ टेक्निकल पे दी गई है। उससे पहले जो एक्स ग्रुप के और लोग आए हैं आर्मी नेवी एयरफोर्स में जो टेक्निकल ग्रुप हैं, उनको वो बासठ सौ रुपये नहीं जोड़ा गया। तो सीधा सीधा पेंशनों में छत्तीस सौ प्लस डीए का वो फ़र्क आ गया। तो एक को बंदे को एक्स ग्रुप के एक नॉर्मल साढ़े चार से पाँच हज़ार का फ़र्क है। तो ऐसा क्यों है? जब बोला गया कि वन रैंक वन पेंशन, तो 2006 में आए या पहले आए, 16 में आए, उनको अलग है, उससे पहले का तो ये बराबर नहीं किया गया। तो ये विसंगतियाँ, उसके लिए हम एक सौ इकतीसवां दिन है। आर्मी नेवी और फोर्स के सभी पूर्व सैनिक बैठे हुए हैं।
सर, आज 131वां दिन है, क्या इस पर आपके धरने पर प्रधानमंत्री, गृह मंत्री, रक्षा मंत्री या किसी का भी कोई प्रतिक्रिया आया है? किसी ने कुछ कहा?
जी ऐसा है, हम बिल्कुल संगठित हैं सारे सैनिक और हम बिल्कुल लोकतांत्रिक तरीके से कर रहे हैं। अनुशासित फौज के हम सिपाही रहे हैं, तो हम कोई भी ऐसा काम नहीं करते जो देश की गरिमा को या फौज की गरिमा को नीचे करे। हम बिल्कुल सिस्टमेटिक चल रहे हैं। हमने सभी ने तीन अप्रैल को पूरे डीएम, पूरे INDIA में डीएम को हमारे विभिन्न संगठनों ने फेडरेशन ऑफ वेटरन एसोसिएशन के तहत ज्ञापन दिया था। वो ज्ञापन था प्रधानमंत्री महोदय के नाम, रक्षा मंत्री महोदय और राष्ट्रपति महोदय के नाम था। उसके बाद वो ज्ञापन भेज दिया गया गवर्नमेंट को, हमने रिसिप्ट भी ली है। फिर हमने 30 अप्रैल को पूरे INDIA के राज्यसभा और लोकसभा सांसदों को, चाहे पक्ष हो या विपक्ष हो, किसी भी पार्टी का, सबको ज्ञापन दिया है। वही सेम आगे हमारी आवाज़ आप PARLIAMENT में उठाइए।
फिर हमने 30 मई को फिर हमारी संस्था ने कहा कि अभी जितने भी तहसीलदार हैं, डीएम को, उनको फिर ज्ञापन दीजिए ताकि वो भी हमारी आवाज़ वहाँ तक पहुँचाएँ। तो हमने पूरा प्रयास किया है और गवर्नमेंट में हमने ये ज्ञापन दिया था राव इंद्रजीत जी को, गुड़गांव से सांसद है, उनने हमारा ज्ञापन रक्षा मंत्री जी राजनाथ सिंह को भेज दिया है और उसकी कॉपी मेरे को भी भेजी गई कि आपका हमने भेज दिया। उसके बावजूद मैं फिर मिला राजा इनसे अपना राव इंद्रजीत जी से और उनने मेरे को दिखाया कि ये मैं आपका लेटर भेज चुका हूँ। और मैं बोला सर हमारे उस दिन पाँच जून की बात थी, हमारा 106 दिन से वहाँ लोग बैठे, उस टाइम 106 दिन हुए थे। तो बोला कि मैं PARLIAMENT सेशन में मुद्दा ज़रूर उठाऊंगा। उसके बावजूद फिर मैं दीपेंद्र हुड्डा जी को देखा आया जो राज्यसभा सांसद हैं हरियाणा से, उनने भी आश्वस्त किया कि हम आपका मुद्दा आने वाले मानसून सत्र में ज़रूर उठाएंगे और हमें उम्मीद है ये करेंगे। उसके अलावा हम 2 जुलाई को पूरे देशव्यापी जितने जिला पर मुख्यालय हैं उन पे हम एक दिन का भूख हड़ताल 10 से 4 बजे के बीच में कर रहे हैं, वो भी ध्यान आकर्षण के लिए और पूरे उसमें पूर्व सैनिक जुटेंगे। उसके बाद हम दूसरे सप्ताह से लेके जुलाई के 22 तारीख तक हम फिर सारे सांसदों को फिर याद दिलाएंगे सत्र शुरू होने वाला है, हमारी मांग उठाइए, और फिर देखेंगे क्या नतीजा है। 23 को फिर हम यहाँ पे विशाल जुलूस और धरना देंगे। उसके आगे की राजनीति जो हमारी कार्यकारिणी है, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं सूबेदार राठौर साहब और वो उनकी समिति है जो डिसाइड करेंगे, उसके अनुसार हम आगे बढ़ेंगे।
सर, क्या मांगे हैं आपकी सरकार से, क्या नाराजगी है, क्यों प्रदर्शन कर रहे हैं?
हमारी जो सरकार से मांग कोई बहुत बड़ी नहीं है, केवल और केवल हमारी ये है कि जितनी भी ये त्रुटियां हुई हैं हमारी पेंशन को लेके, हमारी सैलरी को लेके, वो त्रुटियां जो है वो दूर कर दी जाएं और जिसका जो हक है वो उसको हक मिले। हमारे जो है जवान जो है उनकी संख्या जो है सत्तानवे परसेंट है, नाइन्टी सेवन परसेंट है और ऑफिसर्स की केवल तीन परसेंट है। जो सतानवे परसेंट को जो पैसा मिलना था वो जो है तीन परसेंट के हाथों में चला गया, जो कि गलत है। Because जैसे शीशराम साहब ने बताया है, जोखिम जो है वो एक जैसा है। अगर किसी जवान का हाथ कटे उसको भी उतना ही दर्द होता है, उसका भी उतना ही परिवार है, उसकी भी उतनी जो है लाइबिलिटीज हैं परिवार के प्रति और देश के प्रति, और उतने ही ऑफिसर्स को है। बट उसमें जो है हमारा बहुत बड़ा भेदभाव है, उनको पैसे जो है मेडिकल पेंशन बहुत ज़्यादा मिलती है उनके, और हमारे जवानों को जो है वो मेडिकल पेंशन बहुत कम मिलती है। प्लस जो है उनको मेडिकल पेंशन ऐसे मिलती है कि अगर उनको देखा जाए और उनको पीछे से ऑडिट किया जाए तो उनको जो पेंशन मिल रही है वो फोकट में मिली है। मीन्स उनको जो है किसी युद्ध में जो है वो लड़ाई नहीं हुई है, वो आखिर में जाके विकास उन जो सैंक्शन करना है वो सैंक्शन ऑफिसर्स ने करना है, तो उन्होंने जो है अपने अपने लोगों को जो है सैंक्शन करके उनको पैसा ज़्यादा दे दिया गया है। मेडिकल मेडिकल कैटेगरी जो है उनकी जो लास्ट में होता है, आखिरी मंथ में जब वो नौकरी छोड़ते हैं उस टाइम उनको मेडिकल डाउन कर दिया जाता है ताकि उनको मेडिकल पेंशन का बेनिफिट हो जाए। वेरेस जो जवान हैं जिनको अक्सर अपना अक्सर जो है युद्ध में या कोई ऐसी जगह जैसे आपको पहाड़ों पे या जो है बर्फ़ के जगह जो है हमारी पोस्टिंग होती है, वहाँ पे अगर कोई उसको मेडिकल प्रॉब्लम हो जाती है, वो उनकी वजह से एक्चुअल मिलता है। इसी तरह जो है मेडल्स में है, आप जो है जो अच्छे काम जो भी करते हैं, आ, सेना बढ़िया काम करती है, सेना आगे रहती है। जो छाती में जो गोली लगती है वो सबसे पहले जो है सिपाही को लगती है, ना कि ऑफिसर्स को लगती है। बट वहाँ पे जो है उसकी वीरता का जो पुरस्कार है वो सिपाही को ना दे के या आम जो है जो नीचे वाले ओवर्स हैं अदर्स रैंक को उनको ना दे के वो उनको ऑफिसर्स के हिस्से में चला जाता है, जो एक बहुत बड़ा जो है सेना में रोष है।
सर, कहा ये जाता है कि जहाँ पर अभी आप हैं बॉर्डर पर लड़ाई लड़ रहे हैं, एक टाइम पे वो ऑफिसर्स थे, उसके बाद लड़ के प्रमोशन पा के तब वहाँ पे गए हैं और अब वो दिमागी रूप से मेहनत कर रहे हैं, वो आपको कमांड दे रहे हैं और सारी चीज़ें, इस वजह से उनकी औहदा ज़्यादा है, औहदा ज़्यादा है तो पेंशन और पैसे ज़्यादा है।
जी नहीं, ऐसा नहीं है कि वो दिमागी तौर पे वो बाद में वो डेवलप हुए हैं। ठीक है, ऑफिसर्स भर्ती हुए थे, वो ऑफिसर्स की तरह रहें, उसकी तरह से कमांड भी दें, वो सारा कुछ बिल्कुल सही है। और सैलरी जो उनकी है जितनी है वो उनकी सैलरी में और हमें कोई गलत नहीं है। हम हमारा कोई ये ऐसा भेदभाव नहीं कह रहे हैं कि भी उन, उनको ज़्यादा कम मिलनी चाहिए, हमें ज़्यादा मिलनी चाहिए। बट जो हमारे जो हमारे जो बाद के बाद की जो चीज़ें हैं, जो हमारे एरिया वो अपना अलाउंसेज जो मिलते हैं, वो अलाउंसेज में बहुत ज़्यादा भेदभाव है। जैसे अलाउंस है, मान लो मेडिकल अलाउंस है, तो मेडिकल अलाउंस उसको भी उतना ही मिलना चाहिए और जवान को भी उतना चाहिए।
क्या भेदभाव, क्या भेदभाव है, कैसे है?
मान लो हेल्थ जो भेदभाव ये है कि जो आ, हमारी जो परसेंटेज है, जैसे अलाउंसेज जो है फिक्स होना चाहिए। मान लो किसी को अगर दस हज़ार मिलते हैं तो दस हज़ार जवान के भी होने चाहिए और दस हज़ार रुपये ऑफिसर्स को। और पहले ऐसा ही फिक्सेशन था, उसके बाद इन्होंने जो है बेसिक पे पे जो परसेंटेज है वो परसेंटेज के हिसाब से कर दिया। परसेंटेज because उनकी सैलरी ज़्यादा है, ठीक है, ओहदे के हिसाब से उनकी सैलरी ज़्यादा रहने से हमें कोई एतराज़ नहीं, किसी को कोई किसी तरह का भी एतराज़ नहीं है। बट वो ना हो के एक बार फ्लैट होना चाहिए जितने भी अलाउंसेज हैं, जिसके हिसाब से जो ओआर्स हैं, अदर्स रैंक के जितने भी नुमाइंदे हैं, उनको उस हिसाब से उनका हक जो है मिले।
तो जब पहले बराबर था, सब सही था, तो बाद में क्यों चेंज किया गया?
बाद में क्यों चेंज कर दिया गया, ये तो एक बहुत बड़ा जो है ऑडिट का विषय है। ये बिल्कुल ऑडिट करना चाहिए, because उनके नुमाइंदे ऑफिसर्स के नुमाइंदे होते हैं। जब भी कोई कोई पे फिक्सेशन होता है, जो हमारे यहाँ से ओआस की तरफ से उसका कोई नुमाइंदा नहीं होता है। अगर होता भी है तो केवल नेम सेक के लिए होता है, उसकी नहीं सुनी जाती है। केवल और केवल वो डाटा प्रोवाइड करते हैं, वो ऑफिसर्स की तरफ से जाता है। और ऑफिसर्स ने जो डाटा उनको दे दिया, उन्होंने अपना बेनिफिट आगे करके लोगों का काट के, मिस ओआस का हक काट के वो अपने हक पे लेके चले गए।
सर, आप कुछ बोलना चाह रहे थे?
मैं इसकी बैकग्राउंड बता रहा हूँ आरओपी की। ये सिर्फ जवानों के लिए बनी थी, अधिकारियों के लिए थी नहीं वन रैंक क्योंकि अधिकारी अट्ठावन साल में या प्रमोशन होकर साठ साल में रिटायर होते हैं। जो जवान फौज में भर्ती होता है वो 16 से 19 साल, 18 साल, 19 साल में भर्ती होता है, और अगर सिपाही से आ रहा तो 14 साल बाद, 15 साल बाद, 18 साल बाद उसको भेज दिया जाता। तो जिस टाइम वो नौकरी छोड़ के आता है उसकी उम्र चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस होती है, तो उसको आगे प्रमोशन मिलेगा तो लेंथ ऑफ सर्विस बढ़ेगी, नहीं तो उसको भेज दिया जाता है। It was compulsory. अगर नायक बने तो इतना है, हवलदार बने तो इतनी सर्विस पे जाना है, सूबेदार नायब सूबेदार बने तो इतने लेंथ पे जाओगे, सूबेदार बन गए तो ठीक है, नहीं बने तो आपको इतनी साल में भेज देंगे। तो वो इसी क्रूशियल एज पे आता है जब उसके बच्चे एक दो स्टैंडर्ड में पढ़ते हैं। तो पहले ये उन्नीस सौ तिहत्तर से पहले ये पिचहत्तर परसेंट पेंशन थी जिनको जल्दी भेज दिया जाता था, और जो अट्ठावन में जाते थे क्योंकि लेंथ ऑफ सर्विस काफ़ी होगी, पेमेंट बढ़ गई, उनको पचास परसेंट दिया जाता था। उन्नीस सौ तिहत्तर में ये मुद्दा उठा और कि डिफेंस का कुछ रिव्यू होगा कि अंदेशा होगा कि ज़्यादा लोग छोड़ के जा रहे हैं, तो इसको घटा के पचास परसेंट पे ले आए, और जो बाकी गवर्नमेंट संस्था में थे वो आपके पैंतीस से उनको पचास या पैंतालीस परसेंट पे ले गए। बजट बैलेंस कर दिया, पर जवानों को पचास पे लिया जो पिचहत्तर मिलते थे। तब हल्ला मचा तो बोला गया कि तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी जी थी, तो बोला गया कि आपको जो लास्ट जवान रिटायर होगा पाँच साल दस उसके बराबर करेंगे। That was one rank one pension. It was meant for jawans, not for officers. It is very clear. और इन लोगों ने पूरा फंड ओ आर ओ पी का अपने ऊपर खर्च कर दिया। तीन परसेंट ऑफिसर्स ने पिचासी परसेंट फंड को लिया है इसमें से, और 97 परसेंट जो जवान हैं उनको सिर्फ 15 परसेंट मिला है, जबकि वो तो अट्ठावन में आ रहे हैं, ऑलरेडी पूरी सर्विस करके आ रहे हैं, लास्ट पे अपने आप बढ़ जाएगी। भाई मान लो 20 साल का भर्ती हुआ, अड़तीस साल नौकरी, तो उसकी पेमेंट बढ़ गई है, और जो जो जवान 14 में 16 में आ रहा है उसकी क्या पेमेंट होगी? तो उनके लिए वन रैंक वन पेंशन था। और उन्नीस सौ चौहत्तर से डिमांड बनी हुई थी, और माननीय मोदी जी जब उस टाइम प्रचार के लिए गए थे, सरकार नहीं आई थी रेवाड़ी में, तो इनने किया था कि हम वन रैंक वन पेंशन देंगे, पहली रैली थी इनकी, और उस टाइम वादा किया था, उनने दिया है। पारिकर जी रक्षा मंत्री थे, अरुण जेटली भी उस कमेटी में थे, और जनरल सतबीर जी थे, इनने किया। वो और ओ पी वन में कुछ हद तक ये ग्रीवेंसेस क्लियर थे। जो टू टेबल आई है, ये अभी आई है, इसमें काफ़ी डिफरेंस हो गया। प्रीमेच्योर जो आ रहे हैं उनको भी ये ओ आर ओ पी टू का बेनिफिट नहीं दिया जा रहा।
तो जैसा कि देखा आपने, सारी नाराज़गी ओपीएस को लेकर है। ये सभी पूर्व सैनिक हैं। इनके धरने को 131 दिन हो चुके हैं और देखना ये है कि आगे के और संघर्ष के कितने दिन बाकी हैं।